बड़ी खबर, देहरादून में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की बैठक में कुल 16 प्रस्ताव पास हुए हैं। बैठक में कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर मोहर लगी, जिसमें सबसे बेहद खास जो बताया जा रहा है मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना से प्रदेश में शिक्षा की तस्वीर बदलने वाले हैं। सरकारी स्कूलों में छात्रों को समझना और उत्साहित करना भी इसका उद्देश्य रहेगा। साथ ही उपस्थिति बढ़ाना, यानी कि वो प्रेजेंट रहें स्कूल में। साथ ही ड्रॉप ड्रॉप आउट जो होते हैं केसेस, ऐसे केसेस को रोकना भी जरूरी है। ड्रॉप आउट को रोकने के लिहाज से उत्तराखंड में मुख्यमंत्री मेधावी छात्रों का उत्साह बढ़ाना चाहते हैं। छात्रवृत्ति योजना को राज्य कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है ताकि ऐसे बच्चों को छात्रवृत्ति मिल सके, स्कॉलरशिप मिल सके। माना यह जा रहा है कि योजना आने वाले दिनों में राज्य की शिक्षा व्यवस्था में सुधार के हिसाब से गेम चेंजर साबित हो सकती है। इस योजना के अंतर्गत कक्षा छह से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं को स्कॉलरशिप दी जाएगी और ये सब कुछ धामी सरकार ने इसलिए किया है ताकि पढ़ने वाले बच्चों को आगे बढ़ाया जा सके, उनका स्कूल बीच में ना छूटे, चाहे वो छात्र हैं या फिर छात्राएं हैं। स्कॉलरशिप अगर मिलेगी या फिर ऐसे बच्चों का प्रोत्साहन अगर बढ़ाया जाएगा तो फिर उन्हें पढ़ाई में अच्छे मौके भी मिलेंगे और उनका कॉन्फिडेंस भी ज्यादा रहेगा और उन्हें पढ़ने में उत्साह भी रहेगा, जिससे कि ड्रॉप आउट के केसेस भी कम होंगे और पढ़ाई में और ज्यादा लगन बच्चों की देखने को मिलेगी। और आगे बढ़ते हुए आपको ग्राफिक्स के जरिए दिखाते हैं कि मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना आखिर क्या है, कैसे काम करने वाली है। योजना से प्रदेश में शिक्षा की तस्वीर बदलेगी, ये दावा किया जा रहा है। उत्तराखंड में होनहार बच्चों को स्कॉलरशिप दी जाएगी, जो होनहार होंगे, पढ़ाई में अच्छे होंगे और अच्छे नंबर से पास होते होंगे, लगन से पढ़ाई करते होंगे। कक्षा छह से लेकर बारहवीं तक के बच्चों को स्कॉलरशिप दी जाने का फैसला किया है। इसके अलावा अशासकीय विद्यालयों में चुनावों को लेकर भी ये फैसला हुआ है। कक्षा छह के चुने हुए जो स्टूडेंट्स होंगे उन्हें एक साल तक छह सौ रुपए प्रति माह के हिसाब से दिया जाएगा। कक्षा सात के चुने हुए छात्रों को एक साल तक सात सौ रुपए प्रति महीने दिए जाएंगे। इसी तरह से क्लासेस बढ़ती रहेंगी और कक्षा आठ के जो छात्र होंगे उन्हें आठ सौ रुपए प्रति माह के हिसाब से दिए जाएंगे। और अब जो स्कॉलरशिप परीक्षा का आयोजन होगा वो स्कैट करेगा। इस तरह की जो योजना है वो छात्रों को पढ़ने में मदद भी करेगी, पेरेंट्स का भी हौसला बढ़ेगा, उन बच्चों में भी उत्साह और ज्यादा आएगा जिन्हें सरकार अप्रिशिएट करेगी, स्कॉलरशिप देगी। ऐसे बच्चों से बात करना, संवाद करना, उनकी पढ़ाई में लगन को देखना और उस लगन को सराहना, ये भी एक बड़ी बात होती है जो कि उत्तराखंड सरकार फैसला कर रही है कि ऐसा होना चाहिए जिससे कि कक्षा छह से बारहवीं तक के बच्चों को इसका लाभ मिल सके और वो पढ़ाई में आगे बढ़ सके।